नमस्ते दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जूलॉजी के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये क्वेश्चन असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पूछा गया है। तो देखते हैं, ये हरियाणा के एग्ज़ाम जो आने वाले हैं असिस्टेंट प्रोफेसर की, उसको ध्यान में रखते हुए हम ये तैयारी कर रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है छियासठवां, ये क्या पूछ रहा है, which gland is active during childhood but atrophies in adult. Childhood में कौन सा ग्लैंड एक्टिव रहता है लेकिन एडल्ट में जाके वो डिसअपियर हो जाता है, एक तरह से रीजन डिजनरेट हो जाता है। तो ऑप्शन है एड्रिनल, एड्रिनल, थायराइड, थाइमस और पेंक्रियास। तो इसका आंसर होता है थाइमस। थाइमस जैसे बच्चे में तो बड़े साइज का होता है और जैसे जैसे एज बढ़ता जाता है ये रिड्यूस करता चला जाता है, ठीक है। तो सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन पे आ गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये तो पहला हो गया, इसका right answer thymus. Sixty seven question पूछ रहा है, neurolemmocytes are also known as. Neurolemmocytes को हम और क्या कहते हैं? न्यूरो से ही टर्म से क्लियर है कि नर्व सेल से रिलेटेड है। ये जो सेल है चार ऑप्शन है। पहला option Schwann cell, B option skeletal cell, C Muller cell, D Jacobson cell. तो इसका आंसर होता है स्क्वेवन सेल। स्क्वेवन सेल जो होता है, जैसे कि ये न्यूरॉन्स है और न्यूरॉन्स का जो ये, ये तो बॉडी हो गया जहाँ पे न्यूक्लियस होता है, जोमा भी बोलते हैं, और ये वाला एक्सोन पार्ट है और ये एक्सोन टर्मिनल है। तो एक्सोन टर्मिनल, ये जो एक्सोन वाला पार्ट है इसके चारों तरफ एक्सोन सेल लपेट एक तरह से इंसुलेटर बनाता है, लपेट लपेट के। और सबसे न्यूक्लियस होता है सबसे ऊपर वाले सरफेस पे होता है, घूमता रहता है, सौ बार घूम जाता है। और लास्ट वाला जो पार्ट होता है उसके में ही न्यूक्लियस होता है। तो ये स्क्वेन सेल जो होता है इसको न्यूरोलिमोसाइट्स कहते हैं और ये नर्व सेल में होता है, ठीक है। और ये इसी कारण हमारा जो इन्फॉर्मेशन है तेज़ी से चला जाता है। स्क्वेन सेल माइलिन शीथ बना दिया और जो इन्फॉर्मेशन है वो इस माइलिन शीथ से को इंसुलेटर को क्रॉस नहीं करके ऐसे कूद कूद के इंफॉर्मेशन जल्दी से ट्रैवल कर लेता है, ठीक है ना। तो एक सेकेंड में 130 मीटर का दूरी तय करता है। अब बाकी ऑप्शन जो देखें, एस के नाइडर, एस के नाइडर सेल, इसको एस टू सेल भी कहते हैं, ये डोर्सोफिला सेल लाइन का नाम है। मूलर सेल, मूलर सेल जो होता है ये रेटिना में पाया जाता है। जो जो काम हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एस्ट्रोसाइट्स, ओलिगोडेंड्रोसाइट्स करते हैं, वो मूलर सेल करता है रेटिना में। चौथा है जैकॉब्सन सेल। जैकॉब्सन सेल जो होता है, जैकॉब्सन ऑर्गन, जो रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस जो सूंघने की जो पावर होता है, जिसको वोमेरोनेसल भी कहते हैं, वहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। अब है अगला क्वेश्चन 68, 68 नंबर क्वेश्चन है, which hormone maintain normal blood pressure by regulating by regulating excretion of water. का जो इनमें से कौन सा hormone normal blood pressure maintain करता है और कैसे करता है कि एक्सक्रीशन ऑफ वाटर को रेगुलेट करने का भी काम करता है, इनमें से कौन सा हार्मोन। तो ऑप्शन है A renin, B B angiotensinogen, C angiotensin और डी है एल्डोस्टेरोन। तो इसका राइट आंसर है एल्डोस्टेरोन। ये सारे एक रास सिस्टम्स के अकॉर्डिंग है। ये जो रेनिन है, रेनिन जो होता है ये प्रो रेनिन, प्रो रे, रेनिन जो होता है ऑलरेडी ब्लड में प्रेजेंट होता है, उससे रेनिन बनता है और ये बनाने का काम करता है जी से जक्स्टा जी जी जे ए सेल जो होता है, ग्लोमेरुलस अपरेटस सेल जो होते हैं, वो प्रोरेनिन से रेनिन बनाता है। और रेनिन क्या करता है, ये जो एंजियोटेंसिनो, ये जो है यहाँ पे एंजियोटेंसिनोजिन जो होता है, जो लीवर सिक्रीट करता है, इसको एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट करता है ये रेनिन, ठीक है। और फिर एंजियोटेंसिन वन से एंजियोटेंसिन टू और एंजियोटेंसिन टू फिर एड्रिनल ग्लैंड, एड्रिनल ग्लैंड जो होता है किडनी के ऊपर, उसको एक्टिवेट करता है, वहाँ से एल्डोस्टेरोन निकलता है। और ये एल्डोस्टेरोन जो है वाटर कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है, वाटर को रीअब्जॉर्बेशन करा देता है आपके पीसीटी में, जिसके कारण जो होता है ये ब्लड प्रेशर जो है मेंटेन हो जाती है। जैसे वाटर रीअब्जॉर्ब हो गया और सोडियम भी रीअब्जॉर्ब कराता है, मात्र ये पोटेशियम को जाने देता है, एक्सक्रीशन कराता है, ठीक है। तो ब्लड प्रेशर जो सोडियम के ज़्यादा होने से सॉल्यूट ज़्यादा हो जाए, किसी भी मान के सॉल्यूट बढ़ाओगे तो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, इससे ब्लड प्रेशर, यदि सेल की बात है ऑक्सीटोनिक, लेकिन पूरे ब्लड वेसल्स की बात है तो प्रेशर बढ़ जाता है। और ये जब रीअब्जॉर्ब हो गया उस ब्लड से और वाटर भी, तो एक तरह से ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, तो ये हेल्प करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर एल्डोस्टेरोन हो गया डी। अगला क्वेश्चन है कि which phylum belong to, which phylum belong to Deuterostomia. Deuterostomia जो है एक होता है प्रोटोस्टोमिया स्टोमिया और एक होता है ड्यूट्रोस्टोमिया। ये होता है कि पहले मौत बन रहा है या पहले एनस बन रहा है, ये एलिमेंट्री कनाल के फॉर्मेशन से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी है। यदि पहले स्ट्रोमा बन रहा है तो उसको प्रोटोस्टोम बोलते हैं। ये ज़्यादातर इनवर्टिब्रेट होते हैं, आर्थ्रोपोड, मोलस्क, एनेलिड सारे प्रोटोस्टोमिया होता है, प्रोटोस्टोम टाइप है। और ये ड्यूट्रोस्टोम जो है वो इकाइनोडर्मेटा होता है, मेमल्स होता है। इसमें पहले तो एनस बनता है और फिर माउथ का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर इकाइनोडर्मेटा हो गया, ठीक है। अब है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन। सेवेंटीन पूछ रहा है life on earth emerged in which era. किस एरा में पृथ्वी पे जीवन इमर्ज किया, आया, उत्पन्न हुआ। तो इसका चार ऑप्शन दे दिया। पहला ऑप्शन है A Mesozoic, B Proterozoic, C Archaeozoic, D Palaeozoic. तो सबसे पहले जो सीक्वेंस होता है वो होता है हार्डन के बाद आर्कियोजोइक, उसके बाद होता है प्रोटेरोजोइक, प्रोटेरोला पेलियोजोइक, फिर होता है मेसोजोइक, फिर होता है सीनोजोइक जो अभी चल रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे अर्थ फॉर्मेशन हुआ है हार्डन में, और आर्कियोजोइक में सबसे पहले लाइफ इमर्ज किया, ठीक है। और पेलियोजोइक है, पेलियोजोइक में फर्स्ट फिश, फर्स्ट प्लांट ये सब हुआ।
ये प्रोटेरोजोइक है, बैक्टीरिया आर्की बैक्टीरिया। पेलियोजोइक में फर्स्ट एनिमल मेमल्स वर्टिब्रेट्स मतलब नोटोकॉर्ड सबसे पहले यही आया, और फिर मीसोजोइक में डायनासोर सब था, और सिनोजोइक में अभी इंसान है, ठीक है। तो इसमें सबसे प्रिमेटिव आर्कियोजोइक हो गया, वहीं पे लाइफ सबसे पहले ओरिजिनेट किया, तो राइट आंसर सी हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, Plasmodium complete its sexual cycle in. Plasmodium अपना सेक्सुअल साइकिल कहाँ कंप्लीट करता है? Option A blood of man, B gut of mosquito, और C salivary glands of mosquito, और D blood cap cavity of mosquito. तो ये गट में करता है, मस्क्वेटो के गट में अपना सेक्सुअल साइकिल कंप्लीट करता है। मेल फीमेल जो स्पोर है जाके इसके गट्स में मिलते हैं, वहीं पे फर्टिलाइजेशन होता है और ये गट्स में ही होता है। तो इसका राइट आंसर बी है। सेलेब्री ग्लैंड में ये जब डेवलप होकर स्पोरोजाइट बनता है तो इसके सेलेब्री ग्लैंड में चला जाता है और और वहाँ से फिर होस्ट को आता है, ठीक है। तो राइट आंसर बी हो गया। अब है बहत्तरवां क्वेश्चन। बहत्तरवां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि the fluid that lubricates joint is, जो जॉइंट होते हैं सिनोवियल जॉइंट जो है, नी जॉइंट है, एंकल जॉइंट है, उस जॉइंट में बोल रहा है कि फ्लूइड दैट लुब्रिकेशन का काम कौन करता है? ग्रीस का काम, ठीक है। तो option A haemolymph, option B synovial fluid, C plasma, D serum. तो इसका राइट आंसर होता है synovial fluid. Synovial fluid grease का काम करता है, हर जॉइंट में ही पाया जाता है, ठीक है। और ये एक तरह से जब जर्किंग या फ्रिक्शन ज़्यादा महसूस नहीं होने देता जॉइंट पे, और ये जितना एक्सरसाइज हम करेंगे उतना ये अच्छा रहता है, सिनोवियल फ्लूइड फॉर्मेशन होता रहता है। तो इसीलिए एक्सरसाइज हमें करना चाहिए, इससे जॉइंट में पेन नहीं होता, अर्थराइटिस नहीं होती। ये अर्थराइटिस के दौरान ये सिनोवियल फ्लूइड्स की कमी हो जाती है या कोई और डिजीज़ हो जाए तो उसमें ये कमी आ जाती है। दूसरा यदि देखें हेमोलिम्फ क्या होता है, हेमोलिम्फ जितने भी इनवर्टिब्रेट है ये एनालोगस है ब्लड के, जो इन जो वर्टिब्रेट में ब्लड जो काम करता है फूड ट्रांसपोर्ट का, ये हेमोलिम्फ इनवर्टिब्रेट में करता है ज़्यादातर आर्थ्रोपोड्स मोलस्क।
प्लाज्मा जिसमें हमारा हेमोग्लोबिन डिजॉल्व रहता है, ब्लड सेल डिजॉल्व रहता है, ब्लड सेल में हेमोग्लोबिन और वो जिसमें डिजॉल्व वो प्लाज्मा कहलाता है। और जैसे कि ये ब्लड है, ब्लड में से प्रोटीन क्लोट जो होने के बाद क्लोट पार्ट हटा दो, जो बच जाता है उसको सीरम कहते हैं। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है pyruvic acid before combining with oxaloacetate acetic acid in TCA cycle is converted into. Pyruvic acid before combining with oxaloacetic acid. Oxalo, oxaloacetic acid जो होता है ये चार कार्बन का होता है, इसको ओ ए ए कहते हैं। इससे आके पायरुविक एसिड बोल रहा है, मिल रहा है, तो मिलने से पहले वो किसमें कन्वर्ट होता है, तो पायरुविक एसिड तीन कार्बन का कंपाउंड होता है, ये ग्लाइकोलाइसिस का एंड प्रोडक्ट होता है और ये एसिटाइल कोएंजाइम में टूटता है। इसको फास्फोरिल, ये माइटोकॉन्ड्रिया में ये प्रोसेस होता है, एसिटाइल कोएंजाइम ये बना और वो जो है इस ऑक्जेलो एसिटिक, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड से मिलकर सिट्रिक एसिड पहला सिक्स कार्बन कंपाउंड बनाता है और फिर सिक्स कार्बन से पाँच कार्बन अल्फा कीटोग्लूटामिक सक्सिनिक चार कार्बन फॉर्मिक और फिर ऑक्जेलो एसिड, और ये T C A cycle complete हो जाता है। तो ये पूछ रहा था कि pyruvic acid before combining with oxaloacetic acid in T C A cycle is converted into, तो ये इससे मिलने से पहले पहले कन्वर्ट एसिटाइल कोएंजाइम में होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी हो गया, एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब है हमारे पास अगला क्वेश्चन जो Mantoux test is for, Mantoux test किसके, किसके लिए किया जाता है, क्यों किया जाता है? तो ऑप्शन है पहला डिप्थीरिया के टेस्ट के लिए, B scarlet fever, C tuberculosis, D rheumatoid fever. तो ये ट्यूबरकुलोसिस के लिए किया जाता है। ये एक तरह से एक इंजेक्शन होता है जो हमारे डर्मल लेयर के बीच में दिया जाता है और इंक्यूबेट किया जाता है लगातार एक दो दिन, और उसके बाद उसमें क्या इन्फ्लामेशन हुआ उसको हम ऑब्जर्व करता है। तो इस टाइप के टेस्ट को जो डर्मल में इंजेक्शन दिया जाए उसको मॉन्टोटेक्स कहते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 75। 75 पूछ रहा है कि Biermau's appendage are present in, Biermau's बायरामोस, वायरामोस। वायरामोस या यूनिरामोस, एक होता है कि अपेंडेज जो प्रेजेंट होते हैं यदि उसके साथ साथ दो हो तो उसको बाय कह देते हैं, बायरामोस, और वही सिंगल प्रेजेंट हो अपेंडेज तो उसको हम कहते हैं यूनी। ज़्यादातर इंसेक्ट में यूनी होता है, लेकिन एक क्लास होता है आर्थ्रोपोडा का जो क्रस्टेशियन, क्रस्टेशियन में ये बैरामोस होता है अपेंडेजेस, इसके साथ इन टू इंड तो जुड़ा रहता है इस टाइप का। तो ये ज़्यादातर प्रॉन, स्कॉर्पियन इन सब में देखा गया। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। अब अगला question seventy six, seventy six question number पूछा है, the histone octamer complex with DNA is called. तो उसको न्यूक्लियोसोम कहते हैं। सिंपल क्वेश्चन, ऑक्टामर जो होता है वो H two A B H two H two A H two B H three H four, ये दो दो होता है, ऑक्टामर बोलते हैं। और ये फिर दूसरे ऑक्टामर से जुड़ने के लिए जो लिंकर डीएनए वहाँ पे एच वन होता है, तो और यहाँ भी ऑक्टामर है, तो ये लिंकर डीएनए भी बोलते हैं एच वन को। और ये ऑक्टामर जो होता है ये हिस्टोन प्रोटीन का बना होता है और इसके ऊपर में जो डीएनए को फोल्ड करके रखा जाता है। ये डीएनए एसिडिक इन नेचर है और ये बेसिक इन नेचर होता है हिस्टोन। डीएनए को छोटे जो दो मीटर का डीएनए होता है और छोटे से सेल के अंदर समेटने में ये फोल्डिंग बहुत हेल्प करता है, तो इसको न्यूक्लियोसोम कहते हैं। ये DNA plus octamer is called nucleosome, ठीक है। अब है क्वेश्चन अगला, अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि sperm head contain, sperm head contain modified, sperm head में क्या होता है मॉडिफाइड फॉर्म में? Option A lysosome, option B mitochondria, option C Golgi bodies, option D centrosome. तो गोल्जी बॉडीज होता है प्रेजेंट, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रोसोम ये सब एब्सेंट रहता है। और जैसे कि हेड होता है, ये न्यूक्लियस होता है, और उसके आगे का पार्ट में यहाँ पे गोल्जी बॉडीज होते हैं। ये हेड वाले पार्ट में ज़्यादातर न्यूक्लियस ही होता है, फिर मिड पार्ट शुरू हो जाता है, इस मिड पार्ट में क्लोरोप्लास्ट सेंट्रियोल्स होते हैं और नीचे टेल्स में होते हैं। ये जो स्पर्म का आपका फिगर होता है। तो ये गोल्जी बॉडी जो है, जो ओवा का लेयर्स होते हैं, जोना पेलुसिडा, रेडिएटा, ये सबको डिजोल्व करने में, उसके अंदर पोर फॉर्मेशन करने में हेल्प करता है।
अगला question, the function of embryonic membrane allantois is. ये एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन जो एलेंटोइस होता है उसका फंक्शन क्या है? तो इसका चार ऑप्शन है, A excretion, B protection from shocks, C nutrition and excretion और डी रिस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन। तो इसका जो राइट आंसर है वो डी है, रिस्पिरेशन और एक्सक्रीशन में ये हेल्प करता है। प्रोटेक्शन में इसका एम्नियोटिक फ्लूइड होता है वो करता है हेल्प। न्यूट्रिशन तो इनको अम्बिलिकल कॉर्ड से मिलता है। तो ये रिस्पिरेशन और एक्सक्रीशन में ये एलेंटोइस हेल्प करता है। 79 number question, the hexose monophosphate pathway, जिसको एच एम पी भी पाथवे भी कहते हैं, hexose monophosphate pathway is associated with production of. बोलता है एच एम पी पाथवे जो होता है वो किससे एसोसिएट है, वो क्या प्रोडक्शन करता है? तो ये ज़्यादातर रिड्यूसिंग मॉलिक्यूल बनाता है, N A D P H two बनाता है, ठीक है। बाकी option A T P, N A D H T, F A D H two है, ये सारे टी सी ए साइकिल के प्रोडक्ट हैं। बाकी N A, N A D P H two जो है ये एच एम पी पाथवे का प्रोडक्ट है। ऑप्शन अस्सी नंबर क्वेश्चन ये पूछ रहा है, तो cocoon of earthworm contain fertilize egg. Cocoon of जो अर्थवॉर्म होता है वो कितने फर्टिलाइज एग होता है उसमें? तो बोलते हैं मेनी। इसका राइट आंसर बहुत सारे, मेनी। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। आगे हम और अच्छे वीडियो बना के लाएंगे आप लोग सेवा में। नमस्ते।